Jharkhand के Deoghar में रोपवे हादसे के करीब 46 घंटे बाद मंगलवार को ऑपरेशन पूरा हो गया। इसके बाद आसमान में फंसी सैंतालीस जानें बचा ली गईं, जबकि दो महिला समेत तीन लोगों की जान नहीं बच सकी। इस हादसे के बाद लोगों की जिंदगी को लेकर कई सवाल खड़े होते हैं कि आखिर कौन है इसका जिम्मेदार, क्या लापरवाह है सरकार? रामनवमी के मौके पर निकले थे शिखर पर मंदिरों के दर्शन के लिए, लेकिन 1500 फीट की ऊंचाई पर ट्रॉलियों में जिंदगी की डोर ऐसी उलझी कि दुनिया खत्म सी लगने लगी। मगर ऑपरेशन जिंदगी ने 46 लोगों की सांसों को थामने से बचा लिया, जबकि एक महिला समेत तीन लोग हादसे का शिकार हो गए। Jharkhand के Deoghar Ropeway हादसे के करीब 45 घंटे बाद रेस्क्यू ऑपरेशन खत्म हो गया। मंगलवार को 15 लोगों को सुरक्षित निकाला गया। वायुसेना, आईटीबीपी और एनडीआरएफ के साथ गरुड़ कमांडो इस रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटे थे। सेना का एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर 2000 फीट की ऊंचाई पर उड़ान भर रहे थे और हवा का दबाव बढ़ने की वजह से लोगों को निकालना बेहद मुश्किल साबित हो रहा था, लेकिन कड़ी मशक्कत के बाद लोगों की जिंदगी को बचाया गया। दरअसल ये हादसा रविवार शाम चार बजे रोपवे की ट्रॉलियों के आपस में टकराने से हुआ। इसके बाद रस्सी के सहारे हवा में चल रही कई ट्रॉलियां डिस्प्लेस हो गईं और जहां तहां रुक गईं। जब ये हादसा हुआ तब ट्रॉलियों में करीब 50 लोग सवार थे। इसके अलावा करीब 50 लोग हवा में अटक गए। जिन ट्रॉलियों पर यह हादसा हुआ है, इन ट्रॉलियों के जरिए हर रोज सैकड़ों श्रद्धालु Jharkhand की धार्मिक नगरी Deoghar के पहाड़ में बने मंदिरों तक पहुंचते हैं। Jharkhand के त्रिकूट पर्वत पर बना रोपवे भारत में सबसे ज्यादा सीधी ऊंचाई वाला रोपवे है। 44 डिग्री कोण पर बना ये रोपवे पर्यटकों को 1500 फीट ऊंचे शिखर पर ले जाता है। रोपवे की लंबाई 766 मीटर है, जिसमें 26 ट्रॉलियां लगी हैं। हर ट्रॉली में चार लोग बैठ सकते हैं। ट्रॉली को शिखर तक पहुंचने में करीब आठ मिनट का वक्त लगता है। रोपवे की क्षमता हर घंटे 500 लोगों की है, लेकिन बावजूद इसके सर्विस पर ध्यान नहीं दिया गया और Deoghar में बड़ा हादसा हो गया। अब सवाल उठता है कि इस हादसे का जिम्मेदार कौन है? क्या सरकार इसके लिए दोषी है? db live ki report.